Hello children, welcome to your English video class. Children, uh, so far uh, we have been revising uh, the chapters of um, grammar. Grammar he revise कर रहे थे, prepositions, conjunctions, uh, present continuous tense, past tense, ये सब रिवाइज कर रहे थे। अभी ग्रामर में आपका नाउन जेंडर बचा है रिवाइज करवाना और नाउन नंबर्स, तो वो करवा देंगे, लेकिन सोचा मैंने कि आज थोड़ा सा चैप्टर्स भी रिवाइज़ करना ज़रूरी हो गया है। तो आज chapter eight Blackie the clever crow, वो एक बार मैं आपको रिवाइज़ करवा देती हूँ। Blackie the clever crow, जैसा कि चैप्टर का नाम है इसी से आपको पता तो है ही है कि आ, कौन है ब्लैकी। ब्लैकी एक क्रो का नाम है चैप्टर में, द क्लेवर क्रो लिखा हुआ है। इसका नाम ब्लैकी क्यों पड़ा, ये क्लेवर क्रो क्यों कहलाया, इसकी स्टोरी आपको मालूम है, याद होगी। अगर नहीं याद है तो एक बार हम रिवाइज़ ही कर रहे हैं वैसे भी। तो ये इस चैप्टर में क्या हमने पढ़ा था कि एक फार्मर था जिसका नाम था किशन लाल, और वो कहाँ रहता था, एक desert area, deep in a desert, एक डेजर्ट एरिया में कहीं अंदर गांव में रहता था। और उसकी खासियत क्या थी किशन लाल की, कि वो बहुत ही दयालु था, बहुत ही काइंड हार्टेड था, दूसरों का केयर करने वाला था, बहुत ही केयरिंग था। ये हमने स्टार्टिंग में ही, चैप्टर के स्टार्टिंग में ही ये जान लिया था। फिर क्या हुआ था कि एक दिन सब वो सुबह उठा तो उसने देखा कि उसके डोर मैट पर, डोर मैट मतलब जिस पे हम अपने सैंडल्स, अपने फुटवेयर्स को वाइप करते हैं before entering into any room या एनी हाउस, किसी भी घर में या किसी भी रूम में घुसने से पहले हम डोर मैट पे थोड़ा सा अपने फुटवेयर्स को, चाहे चप्पल हो, जूते हों, शूज़ हों, सैंडल्स हों, कुछ भी, उसको हम थोड़ा सा वाइप कर लेते हैं ताकि डस्ट वगैरह वो डोर मैट में हो और हम जब घर में घुसे तो हमारा घर गंदा ना हो, है ना, उसको डोर मैट कहते हैं। तो उसने डोर मैट पे देखा कि एक क्रो पड़ा हुआ है, मरा नहीं हुआ है, lying on the door mat. वहाँ पे डाइंग, डाइड नहीं है, लाइंग, लाइंग मतलब ऐसे लेटे हुए पोजीशन में एक क्रो है। और जैसा कि हमने चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़ा था कि जो फार्मर था वो बहुत ही काइंड हार्टेड था, तो उसने क्रो को बहुत प्यार से उठाया, जेंटली पिक्ड अप वर्ड लिखा हुआ है चैप्टर में। क्या लिखा है, ही जेंटली पिक्ड अप, मतलब उसने बहुत प्यार से, बहुत आराम से उसको उठाया, ऐसे झटके से नहीं उठाया, बहुत ही आराम से उसने उठाया। तो उसने चेक किया हुआ कि क्रो तो मरा नहीं है, तो उसने क्रो को क्या किया, थोड़ा सा पानी दिया। पानी क्यों दिया, क्योंकि ऐसा चैप्टर में लिखा है कि वो बहुत दूर से उड़ता हुआ आ रहा था। अभी कैसे पता चला कि वो इतनी दूर से उड़ता आ रहा था, ये तो चैप्टर में नहीं बताया गया कि किशन लाल को कैसे पता चला कि वो क्रो इतनी दूर से उड़ता हुआ आ रहा है। बस चैप्टर में मेंशन्ड है कि वो बहुत दूर से उड़ता हुआ आ रहा है और वो इतनी दूर से उड़ा, उड़ने की वजह से वो बहुत थका भी हुआ था और उसको बहुत प्यास भी लगी थी। तो प्यास लगी थी तो पानी पी लेता, लेकिन हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग में जाना कि वो डेजर्ट का एरिया है और डेजर्ट एरिया कैसा होता है, जहाँ पर बारिश कम होती है, जहाँ पे पानी की कमी होती है, है ना।
तो हो सकता है कि रास्ते में उसे कोई ऐसी जगह नहीं दिखी हो जहाँ पानी हो, तो इसलिए वो रास्ते में पानी नहीं पाया, पी पाया और वो उड़ते उड़ते बहुत थक गया और वहीं पे गिर गया। तो किशन लाल ने क्या किया, किशन लाल ने उसको उठा के उसको पानी पिलाया और फिर एक शू बॉक्स था, एक जूते का खाली डब्बा था, उसमें उसके लिए उसने एक बेड रेडी कर दिया। क्यों छोटे से शू बॉक्स तो क्रो के लिए काफ़ी सफिशिएंट है, क्रो को इतना बड़ा तो होता नहीं है, बहुत होगा तो इतना बड़ा होगा, तो शू बॉक्स का साइज़ बिल्कुल फिट है उसके लिए। तो उसके लिए एक बेड रेडी कर दिया ताकि वो क्रो उसमें रेस्ट कर सके। अब क्रो को कोई बीमारी तो हुई नहीं थी कि बहुत दिन तक पड़ा था, जल्दी ही वो रिकवर हो गया, वो फिर से हेल्दी हो गया। थकान थी उसकी, वो थकान दूर हो गई रेस्ट करने से। और उसके बाद वो किशन लाल का फ्रेंड बन गया, क्योंकि किशन लाल ने उसकी हेल्प की थी। अदरवाइज़ वो क्या होता, प्यासा मर जाता ना कुछ, वो अगर उसको पानी नहीं मिलता तो प्यास से तो मर ही सकता था ना। तो वो किशन लाल का फ्रेंड बन गया। और जहाँ जहाँ किशन लाल जाता था वो उसके कंधे पर, perching on his shoulder, word है ना चैप्टर में, पर्चिंग ऑन his shoulder, तो उसके कंधे पर बैठे बैठे वो बैठा रहता था और जहाँ जहाँ किशन लाल जाता था वो भी उसके साथ जाता था। अब किशन लाल का ये नया नया दोस्त बना था, तो किशन लाल के जो पुराने दोस्त थे, जो बाकी फार्मर्स थे, वो किशन लाल का मजाक उड़ाते थे। बुक में वर्ड क्या है, make made fun of. Made fun of मतलब मजाक उड़ाना। क्यों मजाक उड़ाते थे कि किशन लाल ने क्रो को फ्रेंड बनाया, क्योंकि क्रो जो है ना बहुत ही कॉमन पेट नहीं है, है ना। क्रो एक कॉमन पेट नहीं है, कोई भी जल्दी किसी क्रो को पेट नहीं बनाता। हम सब अपने घर में पैरट रख लेते हैं या कोई कलरफुल बर्ड रखते हैं, है ना। क्रो को कोई जल्दी पेट नहीं बनाता है। और क्यों नहीं बनाता? क्योंकि वो दिखने में सुंदर नहीं होता, वो ब्लैक कलर का होता है और काला रंग तो बहुत सुंदर नहीं माना जाता, ऐसा एक स्टीरियोटाइप है। दूसरा, क्रो की आवाज़ भी स्वीट नहीं होती है, काँव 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 करता है तो उसकी आवाज़ भी बहुत ही आ, मतलब मतलब ना हार्श आवाज़ होती हो, तो उसकी आवाज़ में भी स्वीटनेस नहीं है, दिखने में भी सुंदर नहीं है, तो जल्दी लोग क्रो को पेट नहीं बनाते। लेकिन किशन लाल ने क्रो को पेट बनाया था। अब हम क्या है ना, ह्यूमन बीइंग की टेंडेंसी होती है कि हम लुक्स पे ज़्यादा जाते हैं, कोई दिखने में बहुत सुंदर है, कोई बहुत अट्रैक्टिव है, तो हम उसी को अच्छा मानते हैं। हम जो है ना आउटवर्ड लुक्स को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, है ना, कि कोई दिखने में अच्छा है, किसी की आवाज़ अच्छी है, कोई बहुत सुंदर है, बहुत अट्रैक्टिव है, तो हमें लगता है कि वो बहुत अच्छा होगा। ऐसा ही एनिमल्स को लेके भी होता है कि कोई बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत सुंदर है, तो हम उसी को अपना पेट बना लेते हैं। तो यहाँ भी लोगों की मेंटालिटी वही है। लोगों ने सोचा अरे काले से कौवे को पेट बना लिया, उसकी तो आवाज़ भी इतनी ख़राब है। लेकिन किशन लाल को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, वो अपने क्रो को बहुत प्यार करता था और प्यार से उसने क्रो का नाम रखा Blackie. यस, इस तरह से ब्लैकी को ब्लैकी नाम मिला। अब वो किशन लाल के साथ रहने लगा। फिर क्या हुआ, एक दिन क्या हुआ, रात अंधेरी रात थी। अंधेरी रात मतलब जब आसमान में मून दिखाई नहीं देता है, उसको हम बोलते हैं डार्क नाइट। तो डार्क नाइट थी जब कुछ चोर किशन लाल के फार्म में घुस गए चोरी करने के लिए। किशन लाल ने देख लिया, सॉरी क्रो ने देख लिया उन चोरों को घुसते हुए, तो उसने क्या किया, काँव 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 का शोर मचाना शुरू कर दिया ताकि वो किशन लाल को वार्न कर सके डेंजर के बारे में, है ना। He raised an alarm word है चैप्टर में, ही रेज्ड एन अलार्म। तो ये वर्ड का मतलब ये हुआ कि उसने खतरे के बारे में जानकारी दी, काँव काँव का हल्ला मचा के। कैसे? अब इतनी रात को कौवा काँव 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 करेगा तो कोई भी उठ जाएगा ना कि इतनी रात को कौवा क्यों चिल्ला रहा है। उठ के बाहर देखेगा तो बाहर देखेगा तो पता चल जाएगा कि क्या हुआ है। तो इसीलिए क्रो ने ज़ोर ज़ोर से शोर काँव काँव करना शुरू किया ताकि सब लोग जाग जाएं और किशन लाल भी जाग जाए। किशन लाल जाके बाहर आया और उसने देखा कि अरे कुछ चोर घुसा है, तो चोरों को पकड़ा पकड़ लिया और उसके बाद पुलिस स्टेशन में लेके गए। लेकिन क्या हुआ, उन चोरों में से एक चोर जो था वो छुप गया। कहाँ छुपा? Behind the freshly cut crops, है ना। वर्ड है क्या, he hid behind the freshly cut crops. वहाँ पे जो क्रॉप्स काट के रखे गए थे उसके पीछे जाकर वो छुप गया, इसलिए वो दिखाई नहीं दिया। तो बाकी चोरों को तो पुलिस ने पकड़ लिया, एक चोर बच गया। अब ये चोर जो था रिवेंजफुल हुआ। रिवेंजफुल मतलब बदले की भावना। उसको लगा कि किशन लाल ने उसके दोस्तों को पकड़वा दिया, पुलिस के पास पकड़वा दिया, तो वो बदले की भावना से कि अच्छा इसने मेरे दोस्त को पकड़वाया, अब मैं इसका खेत जला दूंगा। ये सोच के वो रात भर वो रा, अगली रात का वेट करने लगा। अगली रात को उसने हाथ में ऐसे जलता हुआ आ, आ, मशाल लिया, जिसके लिए वर्ड क्या लिखा है, फ्लेमिंग टॉर्च। चैप्टर में क्या है, फ्लेमिंग टॉर्च। तो उसने हाथ में फ्लेमिंग टॉर्च लिया and he again entered the farm. Farm में घुसने लगा। इस बार भी ब्लैकी ने देख लिया। ब्लैकी अलर्ट था, अलर्ट ब्लैकी वर्ड लिखा है चैप्टर में, अलर्ट ब्लैकी। तो अलर्ट ब्लैकी ने फिर से देख लिया चोर को घुसते हुए और वो समझ गया। जब उसने देखा होगा कि हाथ में अगर फ्लेमिंग टॉर्च है यानी कि ये कुछ गलत करने जा रहा है। और हमने चैप्टर फोर में पढ़ा था ना कि जो क्रो होते हैं they are one of the most intelligent birds. भले ही वो दिखने में ब्यूटीफुल नहीं होते हैं, भले ही वो दिखने में अट्रैक्टिव नहीं होते हैं, लेकिन क्रो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत इंटेलिजेंट वर्ड बर्ड माने जाते हैं।
तो यहाँ पे हमें पता चल ही जा रहा है, क्रो को पता चल गया कि ये कुछ गलत करने जा रहा है। उसने सोचा, क्रो ने सोचा कि जब तक मैं काँव काँव करूँगा, मेरी काँव काँव की आवाज़ सुनकर किशन लाल जागेंगे, घर से बाहर आएँगे, तब तक तो बहुत देर हो जाएगी, तब तक तो चोर सारे खेत में आग लगा चुका होगा, सारे क्रॉप्स को जला चुका होगा, बहुत देर हो जाएगी, इतना टाइम तो नहीं है मेरे पास। तो उसने क्या किया, उसने सोचा कि वो अब इस चोर का सामना करेगा। And he faced the thief valiantly. Valiant crow लिखा है, वर्ड क्या है, वैलिएंट क्रो, बहादुर क्रो। उसने उस चोर का सामना करने का डिसीजन लिया। एंड he pecked, packed करना मतलब चोंच मारना। उसने चोर को पेक करके उसको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की। अब कोई किसी काम के लिए जा रहा है और चोंच को वह मारेगा तो उसका डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा ना, वो उसको चोर, चोर उसको भगाने में लग गया। शू शू करके उसने क्रो को भगाना चाहा, लेकिन क्रो बार बार पेक कर रहा था, बार बार चोंच मार रहा था, और ये जो थीफ था ये उसको शू शू करके भगा रहा था। फिर ये चोर थक गया और तंग आ गया, तो उसने सोचा कि इसको तो मैं अब गोली मार दूँ, है ना, और उसने उसको शूट करना चाहा। अब आप सोचो कि बुक के चैप्टर में तो उसके हाथ में चाकू है, चोर के हाथ में, लेकिन चैप्टर में तो लिखा है कि उसने शूट करना चाहा, तो हम तो शूट को ही मानेंगे। उसने शॉट किया जैसे ही, तो गोली की आवाज़ हुई और सब लोग जाग गए। बंदूक की आवाज़ होती है तो सब जाग जाते हैं। और फिर क्या हुआ, गोली तो क्रो को नहीं लगी, लेकिन हाँ वो थोड़ा हर्ट हो गया, उसके पंख में चोट लग गई, क्रो के पंख में चोट लग गई। लेकिन क्या हुआ, गोली की आवाज़ सुनकर, शॉट की आवाज़ सुनकर बाकी लोग जाग गए, किशन लाल भी जाग गए और बाकी फार्मर्स भी जाग गए, और उन्होंने उस चोर को पकड़ लिया और उस चोर को भी फिर पुलिस के पास ले गए। अब क्योंकि क्रो को थोड़ा लग गई थी गोली, टच करके गई थी, तो सब लोगों ने आ, क्रो को घेर लिया। सब लोग किशन लाल की हेल्प करने लगे आ, क्रो को बैंडेज करने में। अब जो लोग उस क्रो का मजाक उड़ाते थे, अब वही लोग क्रो के बारे में अच्छा अच्छा बोल रहे हैं। Everybody has good words for crow, है ना, चैप्टर में good words. Everybody was praising crow crow उस क्रो को हर कोई अप्रेज कर रहा था, उसकी तारीफ़ कर रहा था, उसकी चालाकी की, उसकी बहादुरी की, है ना, कि उसने कितना ब्रेवली उसने उस थीफ का आ, सामना किया और कितना क्लेवर था कि वो आ, समझ गया कि चोर क्या करना चाह रहे हैं। तो इस तरह से सब लोग उसके बारे में अच्छा अच्छा बोल रहे थे। अब उसने सिर्फ किशन लाल की हेल्प नहीं की थी, उसने इनफैक्ट सारे गांव वालों की हेल्प की थी। अगर ये चोर नहीं पकड़े जाते तो क्या होता, आज किशन लाल के फार्म में चोरी किया, कल किसी और फार्मर के घर में चोरी करते, फिर तीसरे दिन किसी और फार्मर के यहाँ चोरी करते। अगर ये थीफ पकड़े नहीं जाते तो ये क्या करते? पूरे गाँव में घूम घूम के चोरियाँ करते ना। तो किशन लाल को का ही फार्म नहीं बचाया क्रो ने, बल्कि पूरे गाँव का फार्म बचाया अपनी बहादुरी से, अपनी क्लेवरनेस से। तो उसको टाउन के जो था वहाँ पे उसको रिवॉर्ड दिया गया, इसके लिए उसकी बहादुरी के लिए उसको रिवॉर्ड दिया गया। क्या रिवॉर्ड दिया गया? उसे ब्रेवरी मेडल दिया गया। क्या दिया गया? ब्रेवरी मेडल, बहादुरी का पुरस्कार था, बहादुरी का मेडल मिला, जिससे उसने बहुत प्राउडली पहना। ऐसा नहीं, प्राउडली पहनने का मतलब ये नहीं कि बहुत घमंडी हो गया, मतलब उसको बहुत गर्व हुआ, उसने बहुत खुश होकर इसको पहना और आगे भी वो फिर अच्छे अच्छे काम करता रहा। तो अब आपको क्या लगता है कि अब गाँव में कोई उसको ऐसा होगा जो उसको नापसंद करते होंगे? अब तो सब लोग उसको पसंद करने लगे क्योंकि उसने पूरे गाँव को इनफैक्ट चोरों से बचा लिया। सिर्फ उसने किशन लाल को नहीं बचाया, उसने पूरे गाँव को बचाया चोरों से। अगर, अगर ये चोर नहीं पकड़े जाते तो ये गाँव के बाकी फार्मर्स के यहाँ भी चोरी करते। तो इसलिए इस चैप्टर का नाम रखा गया है Blackie the clever crow, क्योंकि उसने इस चैप्टर में क्लेवरनेस दिखाया। ठीक है, तो इस चैप्टर के कुछ की वर्ड्स क्या हैं कि पहले तो फार्मर का नाम क्या है? किशन लाल है। किशन लाल कैसा है? काइंड हार्टेड है। ठीक है, किशन लाल कैसा है? काइंड हार्टेड है। उसको क्रो कहाँ मिला? ऑन the door mat, है ना। क्रो जो था, या पूछा जाता कि डोर मैट पे क्या मिला? डोर मैट पे उसे क्रो मिला। क्रो कैसा था? क्रो थर्स्टी था। तो उस क्रो के लिए किशन लाल ने जो बेड बनाया वो किस में बनाया? शू बॉक्स में बनाया। ये सब जो है ना इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कि ये चैप्टर से बीच से अगर कुछ क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इसको इस तरह से बता सकते हैं, है ना। फिर जब रिकवर हो गया तो वो आ, किशन लाल का क्या बन गया? फ्रेंड बन गया। किशन लाल के फ्रेंड जो थे वो क्या करते थे? मेड फन ऑफ, है ना, made fun of Kishan Lal. तो ये सब की वर्ड्स हैं चैप्टर के। रात को कौन फार्म में घुसा? थीव्स एंड, है ना, थीव्स घुस गए। क्रो ने कैसे वार्न किया डेंजर के बारे में? ही स्टार्टेड काविंग लाउडली, उसने जोर जोर से He started cawing loudly. ये सब मेन मेन पॉइंट्स हैं। तो जो मैंने पूरे चैप्टर की स्टोरी सुनाई तो आपको साथ में कुछ कुछ वर्ड्स भी बताती जा रही थी, है ना। Flaming torch, cawing loudly, valiant, valiant crow, alert crow, है ना, pecking the thief, distracting the thief, bravery medal, ये सारे वर्ड्स थे ना, इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं, चूज the correct options की तरह आ सकते हैं, फिल इन the blanks में आ सकते हैं। तो go through the chapter, read the chapter. Next video में मैं ना क्वेश्चंस फ्रेम करूंगी चैप्टर के बीच से, ताकि आपका ये पूरा चैप्टर एक बार फिर से कवर हो जाए। ठीक है, हम क्वेश्चंस करेंगे इस चैप्टर के कंटेंट में से। आज के वीडियो कहीं पे बंद करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.